जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को KP study point YouTube channel पर। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSB भर्ती 2020 के बारे में। अगर आप सभी SSB भर्ती 2020 का फॉर्म अप्लाई किए हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि जो ये वैकेंसी है इसमें ट्रेड टेस्ट कितने नंबर का होगा और क्वालिफाई मार्क्स कितना है। इसके अलावा जो आपका फिजिकल टेस्ट होने वाला है यानी कि पीईटी एंड पीएसटी, उसके बारे में भी आपको कंप्लीट जानकारी मिलेगा और इसका सिलेबस क्या है ये भी आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और जैसे कि आप सभी को पता है कि जो वैकेंसी हुआ था उसमें ड्राइवर, लेबोरेटरी असिस्टेंट, वेटरनरी जो कि टेंथ पास पर था और इसके अलावा कुक, वाशरमैन, ये सभी पोस्ट पर वैकेंसी आया था और इसी में से आप किसी भी पोस्ट पर फॉर्म अप्लाई किए होंगे। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं इस भर्ती की सिलेक्शन प्रोसेस की। तो सबसे पहले तो आप सभी को बता दें कि जो इसका सिलेक्शन प्रोसेस है इसमें सबसे पहला आपका पीईटी होगा यानी कि फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट और उसके बाद आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होने वाला है। यहाँ पे आपको बता दें पीईटी, पीईटी के अंतर्गत यानी कि फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट के अंतर्गत ये जो constable, driver, laboratory assistant, veterinary, carpenter, plumber, painter, tailor, cobbler, gardener, cook, washerman, barber, सफाई वाला, वाटर कैरियर एंड वेटर, ये जितने भी पोस्ट है इन सभी में आपका मेल के लिए जो रनिंग होगा वह 4.8 किलोमीटर होगा और ये 24 मिनट में आपको यहाँ पे लगाना होगा। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं 24 मिनट में आपको ये रनिंग करना होगा। इसके बाद फीमेल की बात करें तो यहाँ पे फीमेल यहाँ पे 2.4 किलोमीटर रेस होगा और ये 18 मिनट में जो है फीमेल के लिए यहाँ पे रेस रखा गया है। इसके बाद यहाँ पे आप सभी को बता दें कि इसके बाद आपका पीएसटी होगा यानी कि फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, यानी कि पीईटी के बाद आपका पीएसटी होने वाला है। सबसे पहले आपका यही होगा पीईटी के बाद। तो यहाँ पे देखिए कांस्टेबल ड्राइवर के लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई किए हैं तो आपका जो हाइट है 170 सेंटीमीटर होना चाहिए। और इसके अलावा अगर आप सभी गोरखा एंड यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं कुछ कैटेगरी है जैसे गढ़वाल, कुमाऊं, डोगरा, मराठा, इन सभी से अगर आप बिलोंग करते हैं तो 165 सेंटीमीटर। और अगर आप सभी जो ये स्टेट है यहाँ पे आप सभी को बता दें सिक्किम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम एंड मेघालय, इन सभी स्टेट से अगर आप बिलोंग करते हैं तो एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर ही हाइट लगेगा। और यहाँ पे देख सकते हैं ये मेल के लिए बताया गया है। इसके अलावा जो शेड्यूल ट्राइब से है यानी कि एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट है या इसके अलावा इन सभी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो उनको 160 सेंटीमीटर हाइट यहाँ पे लगने वाला है। तो यहाँ पे जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट है वहाँ पे जो है हाइट में आपको छूट दिया गया है। इसके बाद यहाँ पे बात कर लेते हैं constable, laboratory assistant and veterinary के बारे में। तो आप सभी को बता दें कि जो वेटेनरी का पोस्ट था ये टेंथ पास पर था, आप सभी को पता होगा।
तो यहाँ पे आपका हाइट 170 सेंटीमीटर लगेगा। और इसके अलावा जो है for Garhwal, Kumaon, Gorkha, Dogra, Maratha and candidate belonging to the state of Sikkim, Nagaland, Arunachal Pradesh, Manipur, यानी कि इन सभी स्टेट और इसके अलावा गढ़वाल, कुमाऊन या डोगरा से अगर आप बिलोंग करते हैं इन कैटेगरी से तो आपको हाइट में यहाँ पे छूट मिल जाएगा एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट। नहीं तो अगर आप वेटरनरी या लेबोरेटरी असिस्टेंट के लिए अप्लाई किए हैं और इन सभी स्टेट से अगर आप बिलोंग नहीं करते हैं तो आपका 170 सेंटीमीटर मेल के लिए और फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट आपका मापा जाएगा। अगर आपका हाइट इससे कम होगा तो आप फिजिकल में नहीं जाना, क्योंकि वहां पे आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और जो एसटी कैटेगरी के है सभी कैंडिडेट के लिए, for all candidate belonging to ST category, तो उनके लिए एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर मेल के लिए और फीमेल के लिए 150 सेंटीमीटर हाइट रहेगा। इसके अलावा चेस्ट आप सभी देख सकते हैं 80 सेंटीमीटर है और यहाँ पे जो ये सभी स्टेट है इन सभी स्टेट में छूट दिया गया है चेस्ट में। इसके बाद यहाँ पे बात कर लेते हैं, ये जो है फीमेल के लिए या यहाँ पोस्ट के लिए एक वैकेंसी था जिसमें एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर हाइट है, तो अगर आप फीमेल है तो आप इसे देख सकते हैं। इसके बाद जो इम्पोर्टेंट है वह है ये कांस्टेबल के अंतर्गत जो आपका ट्रेडमैन पोस्ट था, कारपेंटर था, प्लम्बर था, पेंटर था, कुक था, वाशरमैन का था, इसके अलावा बार बार सफाई वाला and water carrier and waiter, tailor, gardener and cobbler का जो पोस्ट था, इसमें for all all candidate not belonging to one and two below, तो यहाँ पे एक सौ सड़सठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रहेगा। अगर आप सभी बिलोंग करते हैं Garhwal, Kumaon, Dogra and Maratha and candidate belonging to the state of Sikkim, Nagaland, Arunachal Pradesh, Manipur, अगर इन सभी आप स्टेट से बिलोंग करते हैं, यहाँ पे आप सभी देख लीजिए, तो आपको हाइट में छूट मिल जाएगा, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर ही हाइट आपका लगेगा। और इसके अलावा जो एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट है उनको भी हाइट में यहाँ पे छूट दिया गया है, एक सौ बासठ सेंटीमीटर ही, एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर ही हाइट यहाँ पे लगने वाला है। ये सभी जो आपका हो जाएगा, तब इसके बाद जो है आपका होने वाला है सेकेंड में Written exam, यानी कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि फर्स्ट में आपका पीईटी पीएचडी होगा, उसके बाद सेकेंड पॉइंट यहाँ पे देख सकते हैं जिसमें आपका Written एग्जामिनेशन होने वाला है, यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं। तो Written exam में क्या, Written exam के अंतर्गत आप सभी देख सकते हैं candidate declared qualified in physical standard test will have to appear in the written examination which will be conduct as per following. यहाँ पे जो आपका Written exam होगा वह 100 मार्क्स का होगा और ये 100 मल्टीपल चॉइस के जो है ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन रहेगा। और ये बता दें कि पीईटी पीएचडी के बाद होगा, जिसमें आपका जनरल नॉलेज के क्वेश्चन रहेंगे, मैथमेटिक्स के रहेंगे, रीजनिंग के रहेंगे और जनरल इंग्लिश या हिंदी में से आपको कोई एक लेना होगा। तो अगर आप हिंदी मीडियम से है तो आप हिंदी ही लेना, ये आसान पड़ेगा, नहीं तो आप इंग्लिश भी ले सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड है। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है कि जो आपका क्वालिफाइंग मार्क्स है 50% आपका होना चाहिए general, E B, E W S and O B C and ex serviceman के लिए और एस सी एस टी के लिए 45%। इससे कम है तो आपको वहीं पर रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इसके बाद जो थर्ड नंबर पर आपका होने वाला है डॉक्यूमेंटेशन एंड स्किल टेस्ट।
तो यहाँ पे यहाँ पे आपको बताया गया है कि जब आप फॉर्म अप्लाई किए थे तो उस समय जितने भी आपसे डॉक्यूमेंट मांगा गया था वे सभी डॉक्यूमेंट जो है यहाँ पे प्रॉपरली जो है आपको अटेस्टेड यानी कि सेल्फ अटेस्टेड फोटो कॉपी जो है आपको लेकर जाना होगा डॉक्यूमेंटेशन में। तो इसके ऊपर तो मैं पहले भी एक वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन अगर आप सभी बोलेंगे तो एक प्रॉपरली अलग से वीडियो बना दूंगा कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट लेकर जाना है। और आप सभी को पता होगा जब आप फॉर्म अप्लाई किए थे तो कौन कौन सा फॉर्म जो है आपका डॉक्यूमेंट लगा हुआ था। तो सेल्फ अटेस्टेड यहाँ पे बोला गया है, यहाँ पर देख सकते हैं सेल्फ अटेस्टेड डॉक्यूमेंट। तो ये डॉक्यूमेंटेशन के अंतर्गत जो है आपका जब वेरिफिकेशन होगा तो उस समय जो है आपसे ये सभी चीज़ें मांगा जाएगा। इसके बाद यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट जानकारी के लिए मैंने ये वीडियो बनाए हैं वह है, यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं स्किल टेस्ट। स्किल टेस्ट के बारे में आपको बता दें कि इसे हम लोग ट्रेड टेस्ट के नाम से भी जानते हैं, यानी कि ये एक ट्रेड टेस्ट भी है। और इसके बारे में आप सभी को पहले भी हम बताए हैं कि ट्रेड टेस्ट इसमें किस प्रकार से होगा। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं, यहाँ पे बताया गया है the skill test for all the post will be of 50 marks, यानी 50 मार्क्स का जो है आपका ट्रेड टेस्ट होने वाला है, जिसमें द मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं for all candidate including S C S T O B C E W S and ex service candidate will be 60% trade test, यानी कि यहाँ पे 50 मार्क्स का आपका ट्रेड टेस्ट होगा जिसमें 60% नंबर, यानी कि अगर 50 का यहाँ पे आपको बता देते हैं, अगर आप सभी 50 का यहाँ पे यहाँ पे आप सभी कैलकुलेट कर सकते हैं, 50 का अगर आप सभी 60% निकालते हैं तो यहाँ पे आपका जो है 30 होने वाला है, यानी कि 30 नंबर जो है आपको मिनिमम तो लाना ही होगा। तो इतना जो है आपको नंबर यहाँ पे लाना होगा। इसके बाद जो है यहाँ पे नेक्स्ट जो आपका होने वाला है वह होने वाला है डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन, यानी कि आपका डीएमई होगा। यहाँ पे आप देख लीजिए एक बार, 50 नंबर का जो है आपका ट्रेड टेस्ट होगा जिसमें 60% जो है आपको नंबर लाना ही होगा किसी तरह। अगर आप नहीं लाते हैं तो आप जो है यहाँ पे कैंसिल हो सकते हैं, यानी यानी कि यहाँ पे रिजेक्ट आप हो सकते हैं। इसके बाद आपका डीएमई होगा, डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन, और इसमें आपका जो मेडिकल का प्रोसेस है वहीं सभी चेक किया जाएगा। इसके बाद अगर आप छांटते हैं तो आर आर एम ई होगा, यानी रिव्यू मेडिकल एग्जामिनेशन। तो इसमें भी आपको समय दिया जाएगा 15 से 20 दिन या एक महीना तक। उसके बाद जो है आपका यहाँ पे फाइनल सिलेक्शन होने वाला है। तो दोस्तों मैंने आपको जो भी जानकारी था मैंने आप सभी को बता दिए हैं और आप सभी अपनी तैयारी करते रहें। और यहाँ पे जो मैं आप सभी को इम्पोर्टेंट जानकारी बताए हैं, यहाँ पे जैसे आप सभी देख सकते हैं ये जो स्किल टेस्ट है ये काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और ये केवल जो है वेटरनरी पोस्ट को छोड़कर सभी पोस्ट का होने वाला है। तो इसलिए आप सभी इसका ध्यान रखें और आप सभी ट्रेड टेस्ट की भी तैयारी करते रहें। आप जिस भी फील्ड में फॉर्म अप्लाई किए हैं उस फील्ड से रिलेटेड आपके पास नॉलेज होना ही होना चाहिए। तो यहाँ पे वेटरनरी पोस्ट को छोड़कर सभी पोस्ट के लिए ट्रेड टेस्ट की आवश्यकता है। तो यही था वीडियो, आई होप आप सभी को पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और इसका एडमिट कार्ड आप सभी को बता दें कि एडमिट कार्ड इसका बहुत जल्द आने वाला है। तो आप सभी